So very good morning to everyone. आइए बात करते हैं पुराण पुरुष योगीराज श्यामाचरण Lahiri के बारे में। आप सब में से कुछ लोगों ने तो योगदा सोसाइटी का नाम सुना ही होगा, परमहंस योगानंद। मैं उनके बारे में थोड़ा पहले बता चुका हूँ एक वीडियो में, लेकिन आज मैं विस्तार से चर्चा, चर्चा करूँगा आपसे। देखिए, ये सत्य है कि गुरु के बिना कुछ नहीं हो सकता, और गुरु जो एनर्जी का या जो नॉलेज का ट्रांसफ़र है वो एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में होता है। ऐसे ही एक गुरुओं की चेन थी, है या उसमें से कुछ गुरु अभी भी हैं क्योंकि वो आदि गुरु हैं, उस उनमें भी एनर्जी का ट्रांसफ़र हुआ। <clears throat> उनमें से एक श्री श्यामाचरण Lahiri Mahasaya हैं। <clears throat> Lahiri Mahasaya वही हैं जिन्होंने इस आधुनिक भारत में kriya yoga की नींव रखी है। ये वो, वो गुरु हैं। अगर आप योगदा सोसाइटी में कभी जाएंगे जो परमहंस योगानंद ने स्टार्ट की है, परमहंस योगानंद के गुरु युक्तेश्वर गिरी थे और युक्तेश्वर गिरी के गुरु Lahiri Mahasaya थे और Lahiri Mahasaya के गुरु महाअवतार बाबा जी थे। ये पूरी चेन है जिसमें एनर्जी की ट्रांसफ़र हुई। तभी योग, योगानंद जी को जो आप देखते हैं ये खाली सिर्फ एक मास्क है या एक फेस है बस। असली गुरु जो है इनके पीछे एनर्जी बहुत सारे पीछे पीछे से आ रही है, बहुत दूर से इनकी एनर्जी और बहुत दूर से ये है। <clears throat> kriya yoga का जो महत्व है वो इसलिए है क्योंकि kriya yoga का, आ, वर्णन स्वयं श्री कृष्ण ने भाग-, श्रीमद् भागवत में किया है और गीता में भी kriya yoga का कई जगह इनडायरेक्टली रेफरेंस है। ठीक है, अगर आप श्रीमद् भागवत देखेंगे तो उसमें kriya yoga के बारे में बताया गया है। और श्री कृष्ण कहते हैं कि मैं ऐसा ज्ञान दूंगा जिससे तुम मेरे पास आ जाओ। वो ज्ञान क्रिया ही है और क्रिया करने से ही आपको ज्ञान होगा और वो कोई नहीं कर सकता है। वो गुरु या परमेश्वर स्वयं आपके मूलाधार में घुस के आपकी एनर्जी को एक्टिवेट करते हैं। ठीक है, <clears throat> तो आज मैं Lahiri Mahasaya के बारे में चर्चा करूंगा। Lahiri Mahasaya ने आधुनिक भारत के kriya yoga के जनक कहे जा सकते हैं। ठीक है, ऑल्दो वो एनर्जी ट्रांसफ़र होकर युक्तेश्वर गिरी से योगानंद तक पहुंची और आज भी योगदा सोसाइटी के जो विश्व भर में फैले हुए आपके एक सौ पता नहीं कितने 150 देशों में शायद फैले हुए हैं इनके सत्संग, वहाँ पर आपको kriya yoga की दीक्षा दी जाती है। <clears throat> खैर, श्यामाचरण Lahiri के बारे में ऐसा है, ये गृहस्थ थे, इन्हें कुछ ज़्यादा मतलब मतलब था नहीं। ठीक है, तो इनके गुरु, इनके पूर्व जन्म की देखिए, पूर्व जन्म की जो संचित कर्म होते हैं, प्रारब्ध जो आपका होता है वो महत्वपूर्ण, अ, रोल प्ले करता है। तो इनके गुरु ने प्रेरणा करके इनका ट्रांसफ़र किया, दूर रानीखेत बुलाया इनको दानापुर से, और वहाँ पर इनको इनके गुरु से मुलाकात हुई और इनके गुरु ने इनको गुफा दिखाई जहाँ पर ये तपस्या किया करते थे पिछले जन्म में। इनको कुछ याद नहीं आया तो इनके गुरु ने हल्के से इनके माथे को छुआ। ठीक है, और जब बाबा जी महाअवतार बाबा जो कि बियॉन्ड स्पेस एंड टाइम है और वो हमेशा हैं, हमेशा थे और हमेशा रहेंगे, उन्होंने इनको फिर ज्ञान दिया। फिर चूँकि इनकी कुछ इच्छाएँ बची थीं, इनके लिए उन्होंने वहाँ पर एक राजमहल बना दिया। एक राजमहल बना दिया, आप मानेंगे नहीं, एक राजमहल इन्होंने वहाँ पर रात में निर्माण कर दिया उसका, और उसमें रात भर ये रहे, उससे इनकी इच्छा पूर्ण हुई। फिर इनको आगे ज्ञान दे करके इनको फिर वापस गृहस्थ जीवन में भेज दिया और फिर वहाँ से इन्होंने kriya yoga को फैलाया। kriya yoga की बात मैं इसलिए करता हूँ क्योंकि ये अत्यंत महत्वपूर्ण है और क्रिया ही ज्ञान है, ज्ञान ही क्रिया है और क्रिया ही सब कुछ है। बिना क्रिया किए निष्क्रिय खाली बैठने वाला मेडिटेशन कुछ नहीं होता इससे, क्योंकि इससे नाड़ियाँ का शोधन होता है, इससे हृदय की ग्रंथियों में टूटती हैं, हृदय जितनी भी तीनों ग्रंथियाँ हैं वो टूटती हैं, इसलिए क्रिया ही ज़रूरत है। तो तुम मुझे देखते हो मेरे इतने सारे हिलते डुलते, जितना भी मैं हिलता हूँ या मेडिटेशन करता हूँ, वो मेडिटेशन मतलब ध्यान केंद्रण नहीं है, वो क्रिया है, ठीक है। तो क्रिया जो है वो गुरु प्रदान करता है, इसलिए महत्व है। तो Lahiri Mahasaya ही वो शख्स हैं और ये एक बहुत बढ़िया बुक है, मैं आपसे कहूँगा ये श्री अशोक कुमार चट्टोपाध्याय जी की बुक है। अगर आप चाहें, अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हों तो इस बुक को आप खरीद सकते हैं। इसमें इतने डिटेल में दिया हुआ है हर चीज़, इन्होंने अपने अनुभव लिखे हैं कि कैसे इन्होंने कूटस्थ में किसको देखा, इन्होंने कूटस्थ अद्वैत आत्मा के बारे में बताया कि कूटस्थ में क्या दिखता है, इनको कैसे होता है, और पूरे इनके जीवन के अनुभव लिखे हुए हैं। इनकी डायरी थी, उसी से उन्हीं उसी से निकाल के इन्होंने ये किताब का निर्माण किया है। तो अगर आप इस बुक को आप मिस मत करिएगा, मैं आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है। इनके बारे में पढ़िए और जानिए, और यही है वो जिन्होंने मॉडर्न इस भारत में kriya yoga की नींव रखी है, ठीक है। चलिए, thank you.